आलिया सिद्दीकी अब बिग बॉस शो से बाहर हो गई हैं और अब उन्होंने बिग बॉस के साथ ही सलमान खान पर गंभीर आरोप लगाए हैं, जिसके साथ ही आलिया ने पूजा भट्ट पर भी अपनी बात कही है। इंडियन एक्सप्रेस से बात करते हुए आलिया सिद्दीकी ने कहा कि Pooja Bhatt Bigg Boss OTT two के घर में पूरी निगेटिविटी की वजह हैं। आलिया ने शो को भेदभाव से भरा हुआ बताया और कहा कि पूजा भट्ट का पक्ष लिया जा रहा है। इसके साथ ही आलिया ने सलमान को भी उनके तलाक के मुद्दे पर बात करने को बायस्ड बताते हुए कहा कि शो में सभी पुरानी बातें करते हैं। फलक नाज भी भाई के बारे में बात करती हैं। आलिया कहती हैं, सलमान खान जी बिल्कुल बायस्ड होकर बोले, वहाँ एक स्टार ने एक स्टार का सपोर्ट किया है। इससे दिखता है कि कैसे कोई अपनी ताकत दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल करता है। मैं ये कहने से नहीं डरती हूँ क्योंकि मैं जानती हूँ कि मैं गलत नहीं थी। हर कोई शो में पास्ट की बात कर रहा है, पुराने जिंदगी की बात कर रहा है। पूजा जी ने की, पलक ने भाई के और जेल की बात की, यही तो आप बात कर सकते हैं। मेरा अभिषेक के साथ बॉन्ड था और वो जानना चाहता था। मैं कभी किसी के साथ कुछ गलत नहीं कहा। गौरतलब है कि पूजा भट्ट की शो में एंट्री से सभी हैरान थे। ट्विटर पर कहा जा रहा था कि अगर पूजा भट्ट भी कंटेस्टेंट थी तो उन्हें शुरुआत में वीआईपी ट्रीटमेंट क्यों दिया गया, जिसके साथ ही ट्विटर यूजर्स का कहना है कि शो में कई बार पूजा का फेवर दिख रहा है, यानी लोग मेकर्स पर भेदभाव का आरोप लगा रहे हैं। बता दें कि अभी तक शो से पुनीत सुपरस्टार आलिया सिद्दीकी और पलक पुरस्वानी बाहर हो चुके हैं। आलिया के इस स्टेटमेंट पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। टीवी दुनिया के लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए ABV INDIA NEWS.